Hello friends, welcome to Taste Unfold. आज की हमारी रेसिपी है rasgulla. रसगुल्ले सभी के बहुत फेवरेट होते हैं, लेकिन इनको बनाना थोड़ा सा ट्रिकी होता है। इसमें आपको थोड़े से टिप्स और ट्रिक्स का ध्यान रखना होता है, तो आज वो सब आप इस वीडियो में देख सकते हैं। उन ट्रिक्स को यूज करके आप भी हलवाई जैसे स्पंजी, सॉफ्ट और टेस्टी रसगुल्ले आसानी से घर पर बना पाएंगे और अगली बार से आप सोचेंगे क्यों ना इनको घर पर ही बनाया जाए। ये इतनी आसान रेसिपी इतने कम Ingredients के साथ बन जाती है। दूसरा, ये बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइमली मिल जाए। सबसे पहले हमने लिया है डेढ़ लीटर दूध। ये हमने काउ Milk लिया है। आप कोशिश कीजिए या तो आप गाय का दूध लें या फिर आप टोन Milk लें, क्योंकि उसी के अंदर जो छेना है वो अच्छा बनता है, सॉफ्ट बनता है और हमारे रसगुल्ले स्पंजी होते हैं। उसे हम गर्म कर लेंगे। जब उसमें एक उबाल आ जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे और फिर हम उसे पाँच से सात मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे। जब ये हमारा दूध हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो फिर हम उसके अंदर डाल देंगे डेढ़ नींबू का रस। उसके अंदर हम उतना ही गर्म पानी मिला लेंगे जितना कि नींबू का रस था। उसके बाद हम इसे धीरे धीरे चम्मच से इस दूध के अंदर डालते जाएंगे। यहाँ पर आप नींबू के रस के बजाय टार्ट्रिक एसिड या फिर विनेगर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन नींबू सभी के पास होता है तो इसलिए यहाँ पर हमने नींबू का यूज किया है। ये देखिए, ऐसे हम डालते जाएंगे। अगर हम सीधा दूध, गर्म दूध में नींबू डाल देते तो जो छेना बनता है वो काफी टाइट होता है, तो जो आपके रसगुल्ले होते हैं वो बहुत टाइट बन जाते हैं। इसलिए हम दूध को हल्का ठंडा करके फिर उसे फाड़ेंगे। ये देखिए, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि ये जो दूध है वो फटना शुरू हो जाएगा। अगर इसके बाद भी आपका दूध नहीं फटता है तो आप इसे एक बार गैस पर थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं, लेकिन हाँ, आपको उसे बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस उसे हल्का सा गर्म कीजिए तो आपका दूध फट जाएगा। ये देखिए, दूध अच्छे से फट गया है। तो अब हम इसमें से छेना अलग कर लेते हैं। तो हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, उस पर एक छलनी रखेंगे और उस पर एक ऐसा या तो मसलिन का या फिर कोई भी कॉटन का एक कपड़ा लें और उसमें से इसे छान लें। ये देखिए, छलनी हमने इसलिए रखी है ताकि ये कपड़ा इसके ऊपर अच्छे से स्टेबल रह पाए। यहाँ पर जो आपको कपड़ा लेना है वो जालीदार होना चाहिए ताकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी छन जाए। अगर आपने कपड़ा सही नहीं लिया है, अगर ये कपड़ा बहुत ही बारीक है और इसमें से प्रॉपरली अगर ये छन नहीं पाएगा तो जो आपके रसगुल्ले बनते हैं उसके बाद क्या होता है, उसमें पानी रह जाता है। वो वो छेना बहुत अच्छा नहीं होता, ना स्मूथ होता है, तो उसके अंदर पानी रह जाता है और जिस वजह से आप जब रसगुल्ले बनाएंगे तो वो एक बार तो फूल जाते हैं और उसके बाद में वो पिचक जाते हैं, वो टिक्की जैसे हो जाते हैं। तो वही वजह होती है, इसलिए आप जो कपड़ा ले ये जालीदार हो जिसमें से अच्छे से पानी छन जाए। ये देखिए, उसके बाद हम इसमें दो गिलास पानी डालकर इसको ऐसे धो लेंगे। तो ये देखिए, थोड़ा सा गर्म था, पानी डालने से इसका टेम्परेचर भी नॉर्मल हो जाएगा, तो हम इसको हाथ से अच्छे से इस तरीके से छान पाएंगे। ये देखिए, ऐसे इसमें से जो पानी है वो हम निकाल लेंगे। यहाँ पर हम पानी से इसलिए भी इसको धो रहे हैं ताकि जो इसका नींबू का खट्टापन है वो भी यहाँ पर निकल जाए।
अब इसे हम एक बार और धो लेते हैं ताकि ये पूरा अच्छे से साफ हो जाए। तो हम इसमें एक गिलास ठंडा पानी और डाल देंगे और इसे फिर से एक बार धो लेंगे। ये देखिए ऐसे। अब इसको हम एक बार फिर से इसे ऐसे घुमाते हुए और इसको निचोड़ लेते हैं। ये जो पानी है इसको आप फेंके नहीं, बहुत न्यूट्रिशियस है ये, तो आप इसे आटा लगाने के लिए या सब्जी में यूज कर सकते हैं या फिर आप इसे पेड़ पौधों में भी डाल सकते हैं। तो पाँच मिनट के बाद ये देखिए हमारा जो छेना है इसका पानी अच्छे से निकल गया है। अब हम इसे एक किसी बर्तन में डाल लेंगे। ये देखिए ऐसे। तो जो आपका छेना है वो देखिए ऐसा होना चाहिए। अगर उसका पानी नहीं निकलेगा तो वो सॉफ्ट होगा लेकिन उसके रसगुल्ले अच्छे नहीं बनेंगे। तो पूरा पानी निकालना है आपको इसका। ये देखिए इस तरीके से। अब इसको थोड़ा सा ऐसे क्रम्बल कर लेते हैं। ये देखिए ऐसे थोड़ा सा फैला लेते हैं। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच मैदा या अरारोट। आप चाहें तो यहाँ पर कॉर्नफ्लावर का भी यूज कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसको ऐसे मिला लेंगे। यहाँ पर अब हमें इसे स्मूथ करना है, तो ऐसे हथेली से बर्तन के साथ चलाते हुए ये देखिए इस तरीके से मसलते हुए आपको इस छेना को स्मूथ करना है। आप इसमें बहुत ज़्यादा फोर्स ना लगाएं। हाँ, ये जो स्टेप है ये आपकी थोड़ी सी एनर्जी और टाइम लेने वाला है, लेकिन ये रसगुल्ले बनाने की रेसिपी का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि यहाँ पर जो हम पेस्ट बनाएंगे वो स्मूथ होना चाहिए। जब छेना को हम यहाँ पे स्मूथ करेंगे तभी हमारे रसगुल्ले अच्छे बनेंगे। तो ये देखिए जो आपका छेना वो एकदम सॉफ्ट और स्मूथ होना चाहिए। देखिए जैसा कि हम जो रोटी बनाते हैं, आटा जो लगाते हैं, बिल्कुल उसके जैसे। अगर आप इसको पूरा स्मूथ नहीं करेंगे अच्छे से तो जो आपके रसगुल्ले हैं, जो बॉल्स जब हम बनाएंगे तो उसके अंदर क्रैक्स आ जाएंगे और वो फट सकते हैं। ये देखिए ना तो ये हाथ पे चिपक रहा है और ना बर्तन पे। तो इसका मतलब ये जो हमारा पेस्ट है, जो डो है, वो बिल्कुल स्मूथ हो गया है। देखिए जैसा कि आटा जो हम लगाते हैं उसके जैसे। इसको हम थोड़ा सा ऐसे मसल लेते हैं। इस काम में आपके सात से आठ मिनट लग जाएंगे। अब हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। इसको थोड़ा सा मसलते हुए अब हम इसके छोटे छोटे पोर्शन निकाल लेंगे जिसके कि हम बॉल्स बनाएंगे। इसे हमने बराबर हिस्सों में तोड़ लिया। अब हम इसको ऐसे हाथ से ऐसे मसलते हुए और इसके बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। और हाँ, इसमें बिल्कुल क्रैक्स नहीं होने चाहिए। अगर इसमें क्रैक होंगे तो फिर ये जब आप इसको चाशनी में डालेंगे तो आपके रसगुल्ले फट जाएंगे। कुछ लोग बोलते हैं कि ये फट जाते हैं, तो वो उसकी वजह यही होती है। ये देखिए हमारा जो डो था काफ़ी स्मूथ था, इसलिए इसके बॉल्स कितने अच्छे बने हैं। डेढ़ लीटर दूध में लगभग अट्ठारह बॉल्स बनके तैयार हुए हैं। अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। एक बर्तन में हम डालेंगे आधा किलो चीनी, पाँच सौ ग्राम चीनी ली है हमने, और उसमें हम डाल देंगे एक लीटर पानी। तो जितनी आप चीनी ले उससे जस्ट डबल उसमें पानी डाल दें।
अब यहाँ हम हाई फ्लेम पर इसको एक बार उबाल लेंगे, पूरी चीनी इसमें घुल जाएगी। फिर हम इसमें डाल देते हैं दो हरी इलायची। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। फिर हम इसमें ये बॉल्स जो हैं वो धीरे धीरे करके डाल देंगे। सारे बॉल्स को आप एक साथ ना डालें, उससे क्या है कि चाशनी का टेम्परेचर एकदम से कम हो जाएगा, तो जो आपके बॉल्स हैं वो शेप में नहीं रहेंगे, फूलेंगे भी नहीं। तो इसलिए हमें एक एक करके इन्हें डालते जाना है और हाँ, फ्लेम को आपको हाई रखना है। ये देखिए सारे बॉल्स डाल दिए हमने इसके अंदर और फिर हम इसको ढक देंगे। आप इसे पूरा ना ढकें, थोड़ा सा खुला रखिए और इसको ऐसे ढक दीजिए। पाँच मिनट तक हम इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, जो ये रसगुल्ले हैं ये देखिए अपने साइज से डबल हो गए हैं, काफ़ी फूल गए हैं ये। अब हम इन्हें पलट देंगे। ये देखिए आपको हल्के हाथों से करना है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है तो टूट सकते हैं, तो हमने इन्हें पलट दिया ताकि ये दूसरी तरफ से पक जाए। अब हम इन्हें फिर से ढक देंगे और पाँच मिनट और पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद ये देखिए अब ये रसगुल्ले दोनों तरफ से अच्छी तरह से पक गए हैं। ये देखिए टूटे भी नहीं है, बिल्कुल गोल है साइज में, और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। अब यहाँ पर काफ़ी देर पकने से इसकी जो चाशनी है थोड़ी गाढ़ी हो जाती है, तो इसलिए हम यहाँ पर इसमें आधा कप पानी और ऐड कर देते हैं। लेकिन आपको जो पानी है वो गर्म ऐड करना है ताकि जो इसका टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा करते हुए ये पानी डाल देंगे। अब हम इसे फिर से ढक देते हैं और छः सात मिनट और पकने देते हैं। छः सात मिनट के बाद ये देखिए अब जो हमारे जो रसगुल्ले हैं वो ऑलमोस्ट पक गए हैं। ये देखिए पूरी तरह से पके हुए हैं, ये एकदम गोल सॉफ्ट स्पंजी दिख रहे हैं, लेकिन अभी एक सर्व करने के लिए तैयार नहीं है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इन्हें पाँच से छः घंटे तक ठंडा होने देंगे। पाँच से छः घंटे के बाद ये देखिए जो हमारे रसगुल्ले हैं बन के बिल्कुल तैयार हैं। देखिए कितने अच्छे बने हैं। आप भी इन रसगुल्लों को ऐसा इतना अच्छा हलवाई जैसा घर पर बना सकते हैं। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि जो आप दूध लें उसको आप गरम गरम ना फाड़ें, उसे थोड़ा सा ठंडा करके उसके अंदर जो भी लिक्विड डालें उसमें उतनी ही क्वान्टिटी पानी मिलाइए और फिर उसको थोड़ा थोड़ा करके डालिए, तो जो आपके रसगुल्ले हैं वो बहुत सॉफ्ट और स्पंजी बनेंगे। दूसरा जो छेना है उसका आपको पूरा पानी निकाल के अच्छे से लेना है, उसमें पानी नहीं होना चाहिए, और उसको इस तरीके से अच्छे से मसलते हुए उसे सॉफ्ट करना है, बिल्कुल आटे के जितना सॉफ्ट होना चाहिए। एक और चीज़, जब आप उसको चाशनी में डालें तो एक एक करके डालें ताकि जो उसका टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे। तो ये देखिए इस तरीके से आप भी रसगुल्ले वैसे ही बना लेंगे जिस तरीके से हलवाई बनाते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की रेसिपी, आपको कैसी लगी? अगली बार आप भी इसको घर पे ट्राई कीजिए और आपका जो भी एक्सपीरियंस है वो हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए और हमें ये भी बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। अगर ये आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपसे फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.